हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त Chandrakant Kotecha और आज कुछ हम नई हटके बात करेंगे। बहुत सारे लोगों ने मुझे मैसेज किया है, कमेंट्स किया है कि बांसुरी बजाने में स्वीटनेस लाने के लिए क्या करें। कुछ लोग कहते हैं मैं बजाता हूँ, सब कुछ आता भी है, लेकिन स्वीटनेस नहीं आ रही है, बांसुरी बजाने में स्वीटनेस कैसे लाएं। कुछ लोग ये पूछते हैं कि आप कौन से मेकर की फ्लूट बजाते हैं ताकि मैं भी आपके जैसा बजा सकूं। लेकिन फ्लूट बजाने में मेकर्स का योगदान है, नहीं है ऐसा नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है कि अच्छे मेकर की अच्छी फ्लूट हो तो ही स्वीटनेस आएगी। स्वीटनेस लाने के लिए आपको कुछ तरीके आजमाने होंगे, तभी स्वीटनेस आएगी। फिर कोई भी मेकर की फ्लूट आप बजाएंगे, आपके बजाने में स्वीटनेस आएगी। तो आज हम बजाने में स्वीटनेस लाने के जो तरीके हैं इनके ऊपर थोड़ी बात करेंगे। तो वन बाय वन मैं आपको एक के बाद एक तरीका दिखाता हूँ। आप हर एक तरीके पर आराम से सोचकर उसकी प्रैक्टिस रियाज करते ही करते ही रहना, एक ना एक दिन आपके बजाने में स्वीटनेस अवश्य आएगी। तो सबसे पहले मैं कुछ ऑर्नामेंट्स की बात करूंगा, लेकिन ऑर्नामेंट्स इतने सारे हैं कि सब इस एपिसोड में बताना मुमकिन भी नहीं है, और अगर ये सिर्फ ऑर्नामेंट्स बता दिए तो बाकी सारी बातें रह जाएंगी। तो मैं जो भी ऑर्नामेंट्स है वो सब ऑर्नामेंट्स का एक एक अलग से ट्यूटोरियल वीडियो आपके लिए बनाने वाला हूँ। तो आप अभी ये अपेक्षा मत रखिए कि मैं हर एक ऑर्नामेंट्स के बारे में आपको डिटेल में यहीं पे बता दूं, क्योंकि मैं और भी बहुत सारी बातें बताने वाला हूँ। तो ऑर्नामेंट्स आप जानते होंगे, कर्ण स्वर है, आंदोलन है, गमक है, मिंड है, वाइब्रेशन है, ये सब ऑर्नामेंट्स है बांसुरी के, और ये सब जरूरी भी है। लेकिन हर एक के बारे में आपको मैं डिटेल में अलग से एक एक वीडियो बनाऊंगा। लेकिन अभी मैं स्वीटनेस बढ़ाने के जो तरीके हैं उसकी शॉर्ट में बात करता हूँ। तो सबसे पहले आपको नंबर 1 है गमक के साथ अलंकार की प्रैक्टिस। जब भी आप अलंकार की प्रैक्टिस करें तो गमक के साथ करने का भी प्रयास करें। वैसे नॉर्मल अलंकार आप करते ही होंगे, तो एक सिंपल सैंपल दिखा देता हूं, बाद में मैं आप गमक के ऊपर एक पूरा लेक्चर लेने वाला हूं, पूरा 1 घंटे का आराम से। तो अभी आप सोचिए गमक के साथ अलंकार की प्रैक्टिस करनी है तो फ्लैट कैसे होती है, गमक के साथ कैसे होती है।
ये प ध नी सा रे ग म प, ये फ्लैट है, इसमें गमक नहीं है। अभी गमक के साथ करना है तो कैसे करते हैं, एक बार सिर्फ देख लीजिए गमक का डिटेल में, गमक क्या होती है, कैसे होती है, कैसे करते हैं, उसके कितने प्रकार है, ये सब मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो ये हुआ गमक के साथ। अब गमक 2 बार, 3 बार, 2 स्वरों की, 3 स्वरों की, अलग अलग प्रकार की ले सकते हैं। थोड़ा सा सैंपल दिखा रहा हूँ, बाद में पूरा बताऊंगा। इस तरह से गमक की प्रैक्टिस, ये 2 स्वरों 2 बार वाली थी, तीन तीन झटके के साथ, 4 झटके के साथ, दो दो स्वरों की, इस तरह से 2 स्वरों वाली भी हो सकती है। तो ये गमक है। अब कोमल स्वरों के साथ भी गमक की प्रैक्टिस करनी बहुत ज़रूरी है। ये दूसरा आइटम है, दूसरा तरीका है स्वीटनेस लाने का। कोमल स्वरों की प्रैक्टिस तो आपको अलंकार के साथ करनी ही है, लेकिन कोमल स्वरों के साथ गमक बजाना और उसके साथ अलंकार की प्रैक्टिस करनी है। एक छोटा सा सैंपल, ध और नी कोमल लेते हैं यहाँ पे, तो ये कोमल ध नी रे तीनों कोमल थे। इस तरह से कोमल स्वरों की गमक बजाकर अलंकार पूरा बजाना है। जितने भी अलंकार आप बजाते हैं, गमक के साथ कोमल स्वर लेकर फिर इसके अलंकार बजाने हैं। अब बात आती है मिंड। गमक का ही एक प्रकार है, लेकिन ये स्लोली होती है तो मिंड हो जाती है। देखिए, नी प, बिहार में लेते हैं तो म प ग म ग सा ग सा, तो ये ग और सा के साथ मिंड लिया है हमने। ये सब स्वरों में आ सकता है, ये आपको प्रैक्टिस करने से ही आएंगे। मिंड नीचे के स्वर से भी ले सकते हैं, ऊपर के स्वर से भी ले सकते हैं। गमक सिर्फ ऊपर के स्वर से होती है, ये भी जरा ध्यान में रखिएगा। फिर चौथी बात है फिंगर का वाइब्रेशन। स्वीटनेस के साथ वाइब्रेशन को बहुत कनेक्शन है, लेकिन जहां वाइब्रेशन, फिंगर की वाइब्रेशन जरूरी है वहीं करनी है, जहां जरूरी नहीं है गलत वाइब्रेशन कर दिया तो फिर स्वीटनेस की जगह कर्कश आ जाएगा। तो देखिए फिंगर वाइब्रेशन मैं एक सैंपल देता हूं आपको। आपने कई जगह पे मॉर्निंग ट्यून सुनी होगी और कुछ लोग जो ट्यूटोरियल देते हैं वो मॉर्निंग ट्यून में सारे ग रे ग प ग प ध प ध सा ध सा रे ग ऐसा देते हैं, लेकिन ये एक्चुअली ऐसा अलंकार नहीं है। सा रे ग रे ग प ग प ध प ध सा ऐसा नहीं है। मॉर्निंग ट्यून में भी आप चाहें तो फिंगर के वाइब्रेशन से बहुत ही स्वीट टोन दे सकते हैं। देख लीजिए, तो यहाँ वाइब्रेशन देने से स्वीटनेस आती है, लेकिन जहाँ वाइब्रेशन नहीं देना है वहाँ अगर दे दिया तो फिर स्वीटनेस ना भी आ सकती है। फिर आपने हीरो की ट्यून सुनी होगी, कुछ लोग ने नोटेशन दिए हुए हैं सा प ध प ध प ग सा रे ग रे सा। तो ऐसी नोटेशन बजाने से हीरो की असल ट्यून नहीं बजेगी, ना तो असल स्वीटनेस आएगी। देखिए फ्लैट कैसा होता है, ये नोटेशन है सा प ध प ध प ग सा ग रे सा, लेकिन यहाँ भी वाइब्रेशन का यूज हुआ है। वाइब्रेशन देते हैं तो हीरो की ट्यून कैसी बजती है देख लेते हैं।
तो ये वाइब्रेशन के साथ हीरो ट्यून हुई। तो ये है वाइब्रेशन, ये चौथा तरीका था। अभी पांचवा तरीका है स्वीटनेस लाने का, वो है कर्ण स्वर और आंदोलन। जिस स्वर पे कर्ण स्वर लेना है लेंगे, वैसे जैसे हम गमक में ऊपर का स्वर घसीट के लेते थे उसी तरह का है, लेकिन कर्ण स्वर भी नीचे से हो सकता है, ऊपर से भी हो सकता है। देखिए एक सैंपल देता हूँ। सा रे सा सा म प म प ध, यहाँ नी का कर्ण देते हुए ध बजाते हैं। सा म प नि ध नि ध प म प ध प म रे सा, रे सा में सा का कर्ण दिया, नीचे का स्वर का म सा रे सा। ये राग केदार था। तो इस तरह से देखिए वो भोपाली में सा रे ग फ्लैट कैसे होता है, सा रे ग ये फ्लैट है। अगर आपको कर्ण स्वर के साथ बजाना है सा रे ग, तो ये कर्ण के साथ बजाने से बहुत अच्छा आता है। दूसरा है आंदोलन। आपने पहले कभी देखा होगा कि जब हम भैरव राग बजाते हैं तो उसके कोमल रे और कोमल ध आंदोलित है, तो जहां आंदोलित स्वर बजाना है वहां आंदोलित बजाने से बहुत स्वीटनेस आती है। एक भैरव का सैंपल देख लेते हैं।
तो ये है आंदोलन, ध पे और रे पे हमने आंदोलन किया था। अब आएगा नेक्स्ट सातवीं आइटम है, जो सातवां तरीका है स्वीटनेस लाने, वो है खटका और मुर्की। खटका किसे कहते हैं, मुर्की किसे कहते हैं, उसका एक मैं पूरा एपिसोड देने वाला हूं, लेकिन यहाँ एक छोटा सा सैंपल। खटका, पद प सारे सा सारे सा पद प सारे सा, यहाँ खटका का यूज हुआ है। एक या दो स्वर का छोटा खटका होता है, और यही अगर बड़ा हो गया 4-5 स्वर वाला तो वो मुर्की हो जाएगी। सारे सा नि सा सारे सा नि सा सानी सारे सा सारे सा नि सा या सानी सारे सा, ऐसा कुछ भी लेते हैं तो ये मुर्की हो जाती है लंबी। मुर्की का एक और एग्जांपल देता हूं। ये मोह मोह के धागे सॉन्ग आपने सुना होगा, इसका अंतरा, तू होगा जरा पागल, तो ये पा ये मुर्की है। अब दूसरी, कैसे ये अनकही। तो यहाँ पे देखिए मुर्की का बहुत अच्छा यूज हुआ है, अंतरे की दोनों लाइन में हुआ है। तो इस तरह से आपको मुर्की सीखनी है और अलग अलग जगह से होती है, ये ऐसा नहीं है कि सा से ही, सा के आसपास ही मुर्की होती है, कोई भी स्वर पे मुर्की हो सकती है। अब जो आठवां तरीका है स्वीटनेस बढ़ाने का, वो है आप जो भी कोई फिल्म सॉन्ग सुनते हैं, भजन सुनते हैं, आपका रीजनल कोई फोक सॉन्ग सुनते हैं, लोकगीत सुनते हैं, तो उसको सुन सुनकर सेम टू सेम बजाने की कोशिश कीजिए। जैसा भी आपको आए सिर्फ वैसा ही आवाज़ निकालने की कोशिश कीजिए। रहते रहते आते आते आप में स्वीटनेस अवश्य आने लगेगी। और साथ साथ अगर आप कोई फिल्म सॉन्ग या कोई भजन सुनते हैं तो उसका जो इंटरल्यूड होता है वो भी सुन के बजाने की कोशिश करिए। अपने आप बजाइए, उसकी नोटेशन देख के मत बजाइए। किसी की भी नोटेशन दी हुई है और वो देख देख के आप बजाएंगे, स्वीटनेस आने का चांस नहीं है। और थोड़ी बहुत आपको स्वीटनेस अंदर से होगी वो भी निकल जाएगी, क्योंकि फ्लैट नोटेशन बजाने से स्वीटनेस वाला गाना नहीं बजेगा। तो आप गाना कोई भी बजाए खुद से ट्राई करें और इंटरल्यूड भी ट्राई करें, तो अपने आप थोड़ी थोड़ी स्वीटनेस वो जैसे भी, क्योंकि हर एक गाने में वोकल में खटका, मुर्की, आंदोलन, वाइब्रेशन, कण, मिंड, गमक सब होता ही है, तो अपने आप सुन सुन के बजाने में आ जाएगा। और नेक्स्ट बात है, जो नौवां तरीका है गाने बजाने में स्वीटनेस लाने का, वो है आप कोई भी क्लासिकल राग सीखें। कुछ लोग ऐसा है कि बस फिल्म के गाने के ही पीछे पड़े रहते हैं और फिल्म का गाना ही बजाते रहते हैं और वही आता है और कुछ आता ही नहीं है। लेकिन क्लासिकल राग सीखना स्वीटनेस लाने के लिए भी ज़रूरी है। अगर आप कोई पर्टिकुलर राग का गाना 2 4 5 गाना बजा लेते हैं, यमन राग के सुनिए 5 गाने बजा लेते हैं, लेकिन यमन राग का आलाप कैसे बजाते हैं, यमन राग की 1-2 बंदिश कैसे बजाते हैं, उसमें कौन कौन से स्वर प्रयोग होते हैं, कौन से स्वर समूह आते हैं, फ्रेजेस आते हैं, अगर ये पता नहीं है तो आप बजा नहीं पाएंगे, अच्छा नहीं बजा पाएंगे फिल्म गाना भी। और दूसरी बात कि कोई भी आप क्लासिकल की बंदिश सीखें तो उसकी जो मुखड़े की पहली लाइन है उसमें आप अपने तरह से कुछ वेरिएशंस लाने की ट्राई कीजिए ताल के साथ। कुछ अलग अलग तरह के स्वर आप यूज़ करेंगे और उसमें आप वेरिएशन लाएंगे तो अपने आप बजाने में स्वीटनेस जैसा ही लगेगा, वो स्वीटनेस ही आएगी अपने आप। देखिए मैं एक कोशिश करता हूँ, सखी एरी आली, आपने ये राग यमन की एक क्लासिकल बंदिश सुनी ही होगी, मेरा भी ट्यूटोरियल है, आपने देखा होगा, नहीं देखा है तो आप देख लीजिएगा।
सखी एरी आरी पिया बिना, ये सिंपल फ्लैट है, उसका नोटेशन क्या है? प प नी प रे सा ग रे म ग। अब इसमें आप वेरिएशन क्या ले सकते हैं? सखी एरी आरी प प प नि ध नि प ध प रे सा ग रे म ग, सखी एरी आरी पिया बिना। तो ये एक वेरिएशन हुआ। दूसरा, सखी ए ग म ध नि सा प रे सा ग रे म ग, ग म ध नि सा, सखी ए रे आरी पिया बिना। दूसरा, मदनी रे सा प रे सा ग रे म ग, मदनी रे सा, सखी ए मदनी रे सा प, मदनी रे सा नि प रे सा ग रे म ग, सखी ए रे आरी पिया बिना। तो आप कोई भी राग का बंदिश सीखे उसका मुखड़ा पकड़िए और मुखड़े में आप 8 मात्रा का मुखड़ा है तो 8 मात्रा के अंदर क्या क्या वेरिएशन कर सकते हैं अपनी ओर से ट्राई कीजिए। अगर अपनी ओर से नहीं कर सकते हैं तो कहीं से किसी का लिखा लिखाया बता बताया जो है वो भी कॉपी करके आप प्रैक्टिस करते रहिए। तो मुखड़े में जितना भी वेरिएशन लाएंगे उतना बजाने में स्वीटनेस अपने आप आने लगेगी। नेक्स्ट जो बात है 10 नंबर की बात है, वो फ्लूट को और उसके ऊपर जो होल के ऊपर जो फिंगर रखना है बहुत हल्के हाथ से पकड़ना है। कुछ लोग इतना दबा के पकड़ते हैं ऐसा, तो ये पकड़ ज़्यादा तेज पकड़ने से आप स्वीटनेस जो लाना चाहते हैं वो भी नहीं ला पाएंगे और बहुत फ्लैट बजेगा। तो एकदम हल्के हाथ से पकड़ना है। और दूसरी बात, फिंगर को ज़्यादा ऊपर नहीं उठाना है। सा रे ग म ऐसा इतना सारा ऊपर नहीं उठाना है। सा रे ग म सा, देखिए कम कैसे हो रहा है, सा रे ग म सा, सा रे ग म सा रे इतना सा कम उठाइए और बहुत हल्के हाथ से पकड़िए, एकदम जैसे फिंगर इसके ऊपर घुमानी हो, ऐसे फास्ट घुमानी हो, एकदम फास्ट ड्राइविंग करना हो, इस तरह से एकदम आराम से पकड़िए एकदम। सानी दबा मगर ऐसा, सानी दबा मगर ऐसा। अब अगर ये इतनी स्पीड में आपको बजाना है तो आप हल्के हाथ से बजाएंगे, हल्के हाथ से पकड़ेंगे तो ही बजा पाएंगे। अगर टाइट पकड़ लिया तो सा नी द प मगर फास्ट नहीं बजा पाएंगे। एकदम हल्के हाथ से फ्लूट को पकड़ना है। नेक्स्ट जो आइटम है 11वां तरीका फ्लूट को स्वीटनेस से बजाने का, वो है बहुत पतला सा ब्लो निकालिए और सीधा अंदर जाना चाहिए, हिजिंग की आवाज नहीं आनी चाहिए। देखिए स्टेडीनेस, सीसक की आवाज, हिजिंग की आवाज नहीं आनी चाहिए, सीधा ब्लो अंदर जाना चाहिए। होल के आसपास जो हमारी ब्लो टच होता है उसकी आवाज नहीं आनी चाहिए। तो एकदम माइल्ड, बहुत पतला, छोटा सा और हल्का सा ब्लो अंदर डालिए। और लॉन्ग नोट की जब आप प्रैक्टिस करें तब ये देखिए कि आप कितनी सेकंड का लंबा बजा सकते हैं। कुछ लोग 10, 15, 20 सेकंड बजा पाएंगे, लेकिन आपका 50 से 60 सेकंड तक लंबा होना चाहिए, तब आप समझ पाएंगे कि आपका ब्लो सही हुआ है। तो आप ब्लो की प्रैक्टिस हर रोज सुबह करिएगा, लॉन्ग नोट्स की प्रैक्टिस करिएगा, तो आपका ब्लो एकदम स्वच्छ हो जाएगा। जो हिजिंग की सीसक की जो आवाज़ आती है वो नहीं आएगी। स्वीटनेस बढ़ाने का जो नेक्स्ट तरीका है वो है आपकी फूंक में मॉड्यूलेशन, ब्लो में या आवाज़ में मॉड्यूलेशन। मॉड्यूलेशन यानी एक ही स्वर बजेगा लेकिन कभी जोर के साथ कभी कम, जितना जरूरी है उतना, और उसमें आप चाहे उतना वाइब्रेशन भी दे सकते हैं जहां जरूरी है वहां। अगर जरूरी नहीं है तो वाइब्रेशन नहीं आना चाहिए, सिर्फ ब्लो के साथ, फिंगर के साथ नहीं। देखिए मॉड्यूलेशन कैसे होता है।
नी सा ग म प नी सा नी प, तो ये जो ऊपर का सा बजा, पहले माइल्ड बजा, बाद में स्ट्रांग बजा, तो वो मॉड्यूलेशन होता है। जहाँ जरूरी है वहाँ करना है, लेकिन समझ के करना है, अच्छे से करना है, स्वीटनेस अपने आप आने लगेगी। देखना फिर से, यहाँ कहाँ कहाँ मॉड्यूलेशन हुआ है वॉइस का, वो आपने देखा होगा। जहाँ वॉइस का मॉड्यूलेशन है वहाँ उसी तरह से कीजिएगा, बजाने में स्वीटनेस आएगी। मॉड्यूलेशन माने एक ही सुर पे एक ही ब्लॉक के साथ आवाज़ को थोड़ा कम ज़्यादा करना। आप 440 बजा रहे हैं लेकिन 440 नहीं बजाना है, 430 भी, 435 भी बजाना है, 445 भी बजाना है, जरूरत पड़ने पर 440 भी बजाना है, उसी जगह पे, उसी ब्लॉक के साथ, उसी फिंगरिंग के साथ, फिंगर को हिलाए बगैर। तो वो हुआ modulation, voice modulation. Voice modulation बहुत आगे जाके काम आएगा और बहुत अच्छा ही लगेगा। आप देखना, कई लोगों ने मॉड्यूलेशन पे बहुत अच्छा काम किया है। अभी आगे हम बात करते हैं तो टंगिंग की। बहुत लोग जहां ज़रूरत नहीं है वहां भी टंगिंग करते हैं। कोई तान भी बजाते हैं तो तान में भी टंगिंग करते हैं। टंगिंग जहां ज़रूरी नहीं है वहां करने से आपकी स्वीटनेस जो है वो भी चली जाएगी। देखिए, नी रे ग म ध नि सा नि ध प म ग रे सा। अब ये तान है, सखिए रे आली नी रे ग म ध नि सा नि ध प म ग रे सा। इसको सीधा बजाना है। अगर यहाँ आपने ठू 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 कर दिया, मतलब टंगिंग कर दिया जहाँ जरूरी नहीं है, तो ये आपकी तान बिगड़ जाएगी। ये मैंने टंगिंग करके तान बजाई, देखो कैसी बजी, ये टंगिंग के साथ बजाई। अभी देखो बिना टंगिंग के जहाँ जरूरी नहीं है टंगिंग, तो फ्लैट कैसा अच्छा लगता है। देखिए तो यहाँ पे टंगिंग बिन जरूरी टंगिंग नहीं किया है, जहाँ जरूरी है वहाँ करना भी है। तो ये बिन जरूरी टंगिंग करने से स्वीटनेस चली जाती है। तो ठू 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 नहीं करना है, स्ट्रेट बजाना है। जब आप अलंकार भी बजाएं सा रे ग म रे ग म प ग म, ठू ठू मत कीजिए, ऐसा मत करिए। देखिए एक ही ब्लो में इस तरह से अलंकार भी बजाइए तो अच्छा लगेगा। ठू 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 बिन जरूरी नहीं करिए, जहाँ जरूरी होगा आपको अपने आप पता चल जाएगा कि यहाँ ठू ठू जरूरी है तो वो कीजिएगा। नेक्स्ट जो 14वां तरीका है स्वीटनेस लाने का, वो है तत्कारी। तत्कारी बहुत कम लोगों को आती है, मुझे भी बहुत कम आती है, लेकिन तत्कारी जहाँ जरूरी है वहाँ करनी है, जरूरी नहीं है वहाँ वो भी नहीं करनी है, लेकिन तत्कारी जरूरी है। देखिए तो यह है तत्कारी। तत्कारी की जरूरत खास करके जब जोड़ जाला करते हैं लास्ट में तब पड़ती है, लेकिन ये भी आनी जरूरी है। इससे भी स्वीटनेस बचती है। जब क्लाइमैक्स आता है, जब लय बढ़ती है, तबला बढ़ता है, तबले की स्पीड बढ़ती है, तो उस वक्त ये तत्कारी बहुत काम आती है। अगर नहीं आती है तो सीख लेनी चाहिए। यहाँ पे तू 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 करने के बजाय तुकु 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 करेंगे तो जरा स्पीड और बढ़ेगी। ये ऐसे तुकु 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 तुकु, ये स्पीड से कर सकते हैं आप। तुकु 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 सा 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 रे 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 ग ग म तुकु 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 तुकु, इस तरह से कीजिए, तत्कारी आने लगेगी।
ठीक है, तो यह है तत्कारी। अब 15वां तरीका है बजाने में स्वीटनेस लाने का, वो है कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास। और वो कैसे बढ़ेगा? जब भी आपको जहां भी जैसे भी ऑडियंस के सामने बजाने का मौका मिले तो आनाकानी मत कीजिए, मुझे नहीं आता, मुझे नहीं आता, ऐसा नहीं। जो भी आता है, जैसा भी आता है, सबको मालूम है आपको कितना आता है, आपकी बेइज्जती नहीं होगी। उसको ऐसा लगेगा कि इसको इतना आता है, इसका लेवल ये है, बस बात खत्म। आप प्रैक्टिस करेंगे, अपने आप आत्मविश्वास भी बढ़ेगा, लेवल भी बढ़ेगा। लेकिन जो लेवल पे आप अभी बजा रहे हैं उसी लेवल पे आप, अगर आपके सामने 5-10 ऑडियंस है, 20 का ऑडियंस है, ऑडियंस के साथ जो भी जैसे भी बजाने का मौका मिले बजाइए। आपको 10 दिन पहले पता चले कि आपको 10 दिन के बाद 50 लोगों के सामने बजाना है और ये राग या तो ये सॉन्ग बजाना है, तो आप 10 दिन तक प्रैक्टिस भी करेंगे। प्रैक्टिस करने से भी अपने आप आत्मविश्वास बढ़ेगा, स्वीटनेस भी बढ़ेगी। तो कुछ लोग ऐसे हैं वो इतराते हैं, अरे नहीं नहीं, मैं इसके सामने नहीं बजा पाऊंगा, मैं इस ऑडियंस के सामने नहीं बजा पाऊंगा, मेरी हैसियत नहीं है, मुझे नहीं आता है, वगैरह वगैरह। लेकिन बजाने का जहां भी जैसे भी जितना भी मौका मिले अवश्य बजाइए, ऑडियंस के सामने बजाइए और आत्मविश्वास के साथ बजाइए, आत्मविश्वास बढ़ाइए। और आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए आप पहले से थोड़ी प्रैक्टिस भी करेंगे तो प्रैक्टिस भी बढ़ाइए, अपने आप आत्मविश्वास बढ़ेगा तो अपने आप स्वीटनेस भी बढ़ेगी। ये देखना बहुत ज़रूरी बात है। और नेक्स्ट स्वीटनेस बढ़ाने का 16वां तरीका, अपनी प्रैक्टिस, अपने रियाज का एक भी दिन ना चुके, ना छोड़े, कभी भी किसी भी संजोगों में। अगर आप कहीं बाहर गांव जा रहे हैं, ड्यूटी पे जा रहे हैं, टूरिंग में जा रहे हैं, एक छोटा सा फ्लूट अपने बैग में अवश्य रखिए। जहां भी जाइए, अगर आपका 2 दिन का ट्रेन का जर्नी है तो ट्रेन में भी निकाल लीजिए और बजाइए। एक दिन भी छूट गया समझो आप 10 दिन पीछे चले गए। तो प्रैक्टिस करने में एक भी दिन नहीं छूटना चाहिए किसी भी संजोगों में, कैसे भी। अगर आप गाने की प्रैक्टिस कर सकते हैं गाने की करिए, अलंकार की कर सकते हैं अलंकार की करिए, राग की कर सकते हैं राग की करिए। अगर आपको कुछ भी याद नहीं आता है तो अपने आप जो भी मन में आए आलाप बजाइए। और थोड़े बहुत अलंकार तो आपको याद रह ही गए होंगे। तो जहां भी आपके पास कुछ मटेरियल नहीं है, कागज़ नहीं है, सिर्फ फ्लूट है, तो बस अलंकार बजाते रहिए आधा घंटा एक घंटा, लेकिन एक भी दिन बिना प्रैक्टिस का ना छोड़े। और 17वां तरीका जो है स्वीटनेस लाने का, बहुत इंपॉर्टेंट है, सबके बस का भी नहीं है, लेकिन वोकल सीखना है। अगर आपको वोकल यानी गाना गाना आएगा तो वही गाना बांसुरी में उतरेगा। अगर आप बेसुरा गाते हैं तो हो सकता है आपकी बांसुरी भी थोड़ी बेसुरी बजने लगे। अगर आपको गाने की ट्यून ही मालूम नहीं है तो आप वही गाना बजाने की कोशिश करते होंगे तो कुछ अलग बजेगा, दूसरा बजेगा, जो आपके माइंड में है, आपके दिमाग में है वही बजेगा। लेकिन अगर आपको गाना गाना आता है, गाने के साथ आप वॉइस के साथ गा सकते हैं। देखिए, मैं ये क्लासिकल की बंदिश है, सखिएरी सखिएरी आरी पिया बिना, ये गा सकता हूँ तो मैं वही बजा भी सकता हूँ। अगर मैं नहीं गा पाता, अगर मैं कुछ दूसरा कुछ गाता तो इसमें हो सकता है कि दूसरा आवाज आए, लेकिन अगर आप नोटेशन देख के बजा रहे हैं तो सही भी बजा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जिसको वोकल नहीं आता है वो गलत ही बजाएगा, ऐसा नहीं है। आप नोटेशन देख के क्लासिकल भी अच्छा बजा सकते हैं, आप नोटेशन देख के गाना भी अच्छा बजा सकते हैं। आप गाना नहीं भी गाते हैं तो भी आप गाना सुन सुन के अच्छा गाना फ्लूट पे बजा सकते हैं। लेकिन आपको अगर आपके बजाने में ज़्यादा स्वीटनेस लानी है, ज़्यादा आगे बढ़ना है, बहुत स्वीटनेस लानी है, तो आपको वोकल भी करना होगा। वोकल अलंकार आप प्रैक्टिस कीजिए, वोकल बंदिश प्रैक्टिस कीजिए, वोकल के गाने भी प्रैक्टिस कीजिए और गाने का इंटरल्यूड भी आप वोकल से गाइए, तो आपको बहुत सारी स्वीटनेस आएगी। और हाँ, एक और सजेशन मैं देना चाहूँगा, आपके घर में जितने भी कमरे हैं, जितने रूम्स हैं, बेडरूम, ड्राइंग रूम, यहाँ तक कि किचन, जहाँ भी हो सके वहाँ सब जगह पे एक एक फ्लूट रख दीजिए। और जिस भी रूम में जाइए, जहाँ भी जाइए, 2 मिनट का 5 मिनट का टाइम मिला, 2-5 मिनट के लिए भी आप फ्लूट हाथ में उठाइए और जो दिल चाहा, जो मन में आए, कुछ ना कुछ बजा लीजिए। आपका हाथ फ्लूट के ऊपर घूमता रहेगा, आपकी प्रैक्टिस अच्छी होती रहेगी और आपकी स्वीटनेस भी आने लगेगी। आप सुबह या शाम आधे घंटे, 1 घंटा, 2 घंटा स्पेशली तानपुरा शुरू करके रियाज करने के लिए बैठें, लेकिन साथ में कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है सुबह शाम अच्छा टाइम ना भी मिला तो हर एक रूम में एक एक फ्लूट होने से आप कहीं से भी कुछ भी एक फ्लूट उठा लिया और तुरंत 2 मिनट, 5 मिनट, 10 मिनट जितना भी टाइम मिला बजा लिया, तो आपकी प्रैक्टिस कंटिन्यू रहेगी और बीच में ब्रेक नहीं आएगी। बांसुरी को हर एक रूम में रखें और कवर के साथ ना रखें, ओपन ही रखें, सामने जैसे दिखे ऐसे ही रखें, तो आपको जल्दी से उठाकर उसको बजाने का इच्छा होगा और तुरंत आप बजाकर अपनी प्रैक्टिस कर पाएंगे। तो ये टिप बहुत अच्छी है, आप इसका यूज़ हमेशा करना और हर एक रूम में एक एक फ्लूट रख ही देना, कोई भी स्केल की, ताकि आप तुरंत बजा पाए। तो ये मैंने मेरी तरह से बनाए हुए 17 तरीके हैं जो बजाने में स्वीटनेस लाते हैं। इसमें कई चीज़ ऐसी है जिसके ऊपर एक एक एपिसोड का लेक्चर अलग से दिया जा सकता है। वो लेक्चर्स मैं अलग से बनाने वाला हूँ, आपके ही लिए बनाने वाला हूँ। लेकिन अभी मैंने जो शॉर्ट में बताया है वो सारे तरीके आप एक के बाद एक सोच लीजिए, समझ लीजिए, अपने जहन में उतार लीजिए और उसी तरह से प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए। अपने आप ये सब 17 तरीके आजमाने के बाद भी आपको 17 दिन में या 1 महीने में 2 महीने में स्वीटनेस नहीं ही आएगी। लेकिन इसी तरीके को आजमाते हुए आप प्रैक्टिस करते ही रहेंगे तो 1 साल में 2 साल में अवश्य आपकी स्वीटनेस बढ़ेगी और आते हुए नेक्स्ट 2, 4, 5 साल में आपका बजाना बहुत ही स्वीट हो जाएगा। तो मैं आपको शुभेच्छा देता हूँ, आपको गुड विशेष देता हूँ कि आप इसी तरह से प्रैक्टिस करते रहें, ये 17 तरीकों का इस्तेमाल करें, अमल करें और आपके बजाने में ऐसी स्वीटनेस आए कि आसपास के लोग सुनने वाले झूम उठें। ऐसी मेरी आपकी गुड विशेष के साथ मैं यहाँ मेरा ये लेक्चर समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। मेरी अगर इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर दीजिएगा, ताकि आपको इसी तरह के और भी अच्छे ट्यूटोरियल के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। ये मेरा वीडियो और उसकी लिंक आप अपने जितने भी दोस्त हैं जो म्यूज़िक जानते हैं, समझते हैं, सीखना चाहते हैं, उसको अवश्य फॉरवर्ड कर दीजिएगा। जो लोग वायोलिन, सितार, सरोद या सारंगी कुछ भी सीखते हैं, कीबोर्ड भी सीखते हैं, उसको भी आप ये लिंक भेजेंगे तो उसके भी बजाने में स्वीटनेस आएगी। और मेरे और भी बहुत सारे रागों के ट्यूटोरियल्स हैं, तो राग भी सीखने को मिलेंगे। तो आपके सारे दोस्तों को, सारे ग्रुपों को ये इसकी लिंक भी आप अवश्य भेजिएगा। और आपने आज तक मुझे जो साथ सहकार दिया है, मेरे इतने सारे वीडियोस आपने देखे हैं, सराहे हैं, बहुत सारी कमेंट्स दी है, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत तहे दिल से आभारी हूँ। धन्यवाद। Thank you very much. Thanks a lot.